दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Realme UI Software के ScreenShot Feature के वारे में इस वीडियो में मैं आपको Realme UI Software के ScreenShot के 10 Tips and Tricks दूँगा और इस वीडियो के देखने के बाद आप ScreenShot के Feature को काफी अच्छे से यूज़ कर सकते हैं अपनी जरुवत के हिसाफ से तो चली दोस्तो अब फाइनली वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको जो 10 Tips and Tricks बताने वाला हूँ उन में से कुछ Tips and Tricks ScreenShot लेने की हैं और बाकी Extra हैं तो चली सबसे पहले हम देख लेते हैं कि Realme UI के Software को इंस्टार करने के बाद आप अपने Realme के Fonts के अंदर किस तरह से ScreenShot ले सकते हैं और कितने तरीकों से ले सकते हैं तो दोस्तो इहां सबसे पहला Method यह है कि अगर आप अपने Font के Power Button और Volume Down Button दोनों को एक साथ प्रेस करते हैं तो आप अपने Font के अंदर SkinShot ले सकते हैं जैसा कि आप देखें मैंने यहां पर ले लिया तो दोस्तो यह है पहली Tips तो चलिए दोस्तो आप फाइनली बात करते हैं सेकंड टिप्स के वारे में तो सेकंड टिप्स के लिए जैसा कि आप यहां दियान से देखें यहां आपको साइड़ वार देखने को मिलता है ले सकते हैं चलिए मैं आपको बताता हूं कि Three Finger का जो Skin Shot का फीचर है आप इसको किस तरह से Enable कर सकते हैं तो इसे Enable करने के लिए Simply आपको अपने फोन की Settings माना है और Settings में आने के बाद आपको एक फीचर मिलेगा Convience Tools का तो Simply आपको करना क्या है इस पर Click करना है और जैसी आप इसको Enable कर देते हैं तो आप Three Finger के जरीए Skin Shot ले सकते हैं तो दोस्तों ये तो तीन तरीके मैंने आपको बताए कि आप किस तरह से Skin Shot ले सकते हैं चलिए अब हम बात करते हैं Skin Shots से Related और भी बाकी Tips and Tricks के बारे में चलिए जैसा कि दोस्तों अभी आप देखें कि मैं अपने Phone की Settings में हूँ और मैं यहां आपको एक Skin Shot लेके दिखाता हूँ तो जैसी दोस्तों मैं एक Skin Shot लेता हूँ तो यहां हमें Side बे एक Pictures देखने को मिल जाती है तो दोस्तों आप अपने Page को इस तरह सेسب करते हैं तो अपने Phone के अंदर Long Skin Shot भी ले सकते हां और जितना भी आपको Long Skin Shot लेना है उतना करने के बाद simply आपको करना के है alles done click करना है तो दोस्तों आप ओस तरह से Long Skin Shot ले सकते हैं Realme के-ांदर Realme UI की Software को install करने के बाद खेर दोस्तों आफ फाइनली बात करते हैं हम यहाँ पर next feature के बारे में तो दोस्तों next features के लिए चलिए हम फिर से एक screenshot लेते हैं और जैसी दोस्तों आफ इस screenshot लेते हैं और आप इस pictures को नीचे की तरफ slide करते हैं तो आप directly screenshot को कहीं भी share कर सकते हैं या आप जहां चाहें आप उसको share कर सकते हैं खर दोस्तों आप finally बात करते हैं next feature के बारे में तो इसके लिए आप जैसी आप screenshot लेते हैं three finger से और आप इस pictures को ऊपर की तरफ slide करते हैं तो slide करने के बाद यहां से आप directly long screenshot को ले सकते हैं हाला कि मैंने long screenshot का एक method आपको पहले बता दिया अब यह दूसरा method आपके सामने है आप directly long screenshot को इस तरह से यानि कि click करने के बाद screenshot लेने के बाद आप pictures को जैसे ही आप swipe up करते हैं तो आपके सामने जो window open होगी वो long screenshot लेने की होगी चलिए खर दोस्तों अब बात करते हैं neck tips के वारे में तो दोस्तों जैसे ही आप अपने font की screen पर three finger को press and hold करते हैं तो यहां आपको एक vibration feel होगा और इस तरह से आपको एक और option देखने को मिल जाएगा दोस्तों इसका मतलब यह है कि आप अपने finger के जरिए यह थरी finger के जरिए जब आप hold करते हैं screen को तो आप अपनी मर्जी के हिसाफ से जितना screenshot लेने चाहा है उतना screenshot ले सकते हैं जैसे for example लिए मैं केबल इतना screenshot लेने चाहता हूँ तो दोस्तों यहां आपको यह काफी सारी tips मैंने already दे दी है चलिए है दोस्तों आप finally बात करते है next feature के बारे में तो जैसी दोस्तों आप screenshot लेते हैं तो यहां आपको एक sound सुनने को मिलता है अगर आप इस sound को disable करना चाहते हैं तो screenshot लेने के बाद आपको simply करना क्या है pictures पर click करना है और click करने के बाद यहां आपको setting का एक icon देखने को मिलेगा तो आपको करना क्या है इस पर click करना है जब भी आप screenshot लेते हैं तो अब यहाँ पर किसी भी तरह का sound आपको देखने को या सुनने को नहीं मिलेगा तो दोस्तो इस तरह से मैंने आपको Realme के fonts के अंदर जो Realme UI का software मिलता है और Realme UI के software को ensure करने के बाद जो screen shot के आपको जितने भी features मिलते हैं उन सभी के बारे में मैंने आपको एक ही वीडियो में details में बता दिया है अब आप जिस मर्जी से चाहे screen shot को ले सकते हैं उसको directly share कर सकते हैं और long screen shot को भी आप काफी अच्छे से ले सकते हैं और दोस्तों मैंने इस वीडियो में आपको बताया कि आप अगर एक special area का photo लेना चाहते हैं तो आप उसको भी click कर सकते हैं तो खेर दोस्तों फलाल इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तब प्लीज आप इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और साथी साथ चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल ना पूना तो चलिए अब फलाल इस वीडियो को फिनिश करते हैं और मिलते हैं ऐसी एक और मज़तार वीडियो के साथ